हेलो फ्रेंज मैं हूँ बोली और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल कुफित बोली में यो सुरू आने से पहले आप सभी से मेरा रेक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तेक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जली से कर लिजी बेल एकन को भी प्रेस कर लिजी ताकि आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए सुरू करते हैं आज की रेसिपी आज मैं आप सब के लिए 36 गड़ के एक और फेमस सब्जी चुन्चुनिया भाजी की रेसिपी लेकर आई हूँ इसे चुन्चुनिया भाजी सुन्चुनिया भाजी या तिन पनिया के नाम से जाना जाता है यहाँ पर मेरे पास लगभग 500 ग्राम के जितनी यह भाजी है सबसे पहले इसमें से जो लंबी-लंबी डंठल होती है उन्हें हम निकाल लेते हैं तो वो प्रोसेस तो मैंने कर लिया था दिखा नहीं पाई आप लोगों को तो कुछ भी नहीं रहता है इसमें जो लंबी डंठल होती है उन्हें अलग करना रहता है और बस पत्तियां हमें लेनी रहती है इसके क्योंकि डंठल जल्दी से पकती नहीं है इसलिए और इसे अच्छे से दो-तीन बार बड़े से बरतन में हम डुबा करके धो लेंगे ताकि इसमें जो मिट्टी वगरा चिपकी होंगी ना डस्ट वगरा होंगी वो निकल जाए आसानी से तो इस तरह से दो से तीन बार हम से धो लेंगे और यह देखिए इस तरह से पत्तिया होती है इसकी बहुत ही सुन्दर दिखती है यह जितनी सुन्दर दिखती है उसे कहीं जार टेश्टी यह खाने में लगती है अभी तक आपने जितनी भी भाजिया खाई होंगी ना इसम तो यसे मैंने धो लिया है 3-4 अच्छे से और चलिए ब़िसे पका लेते हैं तो यहाँ पर मैंने लगभग 5-6 टीज्पून चनः डाल लिया है अब इसे पानी अच्छे से धो लेते हैं चन्न दाल को धोने के बाद अब एक कढ़ाई में हमने एक ग्लास पानी डाला है इसी में हमने जो चन्न दाल धो करके रखा था उसे भी डाल देंगे और इसे पकने देंगे इसे कवर कर देते हैं ताकि जल्दी से यह पक जाए अलगभग 5-6 मिनट क पकने पकने तक हमें पकाना है ताकि भाजी और चन्न दाल आपस में पक जाए अच्छे से तो भाजी हमारी पक गई है तो चलिए अब इसे तड़का माल लेते हैं क्योंकि यह वाला प्रोसेस बहुत ही जरूरी है जब तक भाजी में तड़का नहीं पढ़ता तब तक वह पर मैंने 7-8 कली लहसुन लिया है इसे बारी काट लिया है अब एक कड़ाई में दो चमास तेल डालेंगे और सबसे पहले लहसुन डालेंगे लहसुन का कलर हलका सा चेंज हो जाए चार सुखी लाल मिर्च है इसे मैंने तोड़ लिया था रफली मिर्च भी अच्छे से भून चुकी है अब यहीं पर हम दो टमाटर टालेंगे कटे हुए टमाटर डाल करके तुरन ढखकन ढख दीजिए ताकि बगार इसी में रहे उड़ने न पाए यहीं पर हम नमक एट कर देंगे स्वादयनुसार टमाटर गलते तक हम इसे पका लेना है तो भाजी तो वैसे ही बन सकते हैं और बाद में से प्लासुन और मिर्च से इसका तड़का लगा सकते हैं तो जैसे भी बनाई है बहुत टेस्टी बनती ही भाजी टमाटर अच्छे से गल चुकी है यहीं पर अब हम भाजी एट कर देंगे और ढख करके इसे दो मिनट के लिए छोड़ देंगे तो देखे भाजी और टमाटर दोनों एक सार होके पक गई है और बहुत ही टेस्टी भाजी बन करके रेडी हुई है हमारी तो आपने अभी तक यह वाली भाजी ट्राइक किया है कि नहीं जरूर करके देखिए बहुत ह तेस्टी लगती है खाने में आप सभी इसके दिवाने हो जाएंगे तैयार है हमारी 36 गड़ की फेमस चुंचुनिया भाजी की रेसिपी और मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैसे कृष्णा